नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे ITI और polytechnic में नामांकन को लेकर। देश में कोरोना का संक्रमण जब पहली बार सामने आया था तो सबसे पहले स्कूल कॉलेज को ही बंद किया गया था, जिसके बाद से लगातार छात्रों की पढ़ाई बाधित हुई। स्कूल कॉलेज में ऑनलाइन पढ़ाई भले ही शुरू हो गई, लेकिन अभी भी सभी छात्रों को सही तरीके से स्कूल का लाभ नहीं मिल पा रहा है। बिहार में कोरोना की दूसरी लहर में जब कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में कमी आई है, इसके बाद से अब स्कूल कॉलेज खोलने को लेकर विचार बन रहा है। वर्तमान में दसवीं से ऊपर की कक्षाओं को खोल दिया गया है। ऐसे में अब प्रदेश में कई ऐसे तकनीकी संस्थान हैं जहां पर नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बिहार में सभी एक सौ उनचास सरकारी ITI एवं इकतालीस polytechnic कॉलेजों में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। बिहार के सरकारी ITI में नामांकन कराने के लिए इस प्रक्रिया को पूरा करना अनिवार्य है। नामांकन के लिए entrance test की तिथि अभी तय नहीं हुई है, लेकिन 5 अगस्त तक इसके लिए परीक्षा फॉर्म भरे जाएंगे। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी कि ITI व polytechnic कॉलेजों में lateral entry से नामांकन के लिए BCECE की ओर से घोषित कार्यक्रम के अनुसार ही प्रक्रिया शुरू होगी। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद की ओर से औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा ITI कैट 2021 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चल रहा है। इसके तहत ITI संस्थानों में लगभग पच्चीस हजार सीटों का नामांकन होगा। इसमें दो दर्जन से अधिक ट्रेडों में मैट्रिक पास अभ्यर्थी एक से दो वर्ष प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद की ओर से औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा ITI कैट 2021 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चल रहा है। इसके तहत ITI संस्थानों में लगभग पच्चीस हजार सीटों का नामांकन होगा। इसमें दो दर्जन से अधिक ट्रेडों पर मैट्रिक पास अभ्यर्थी एक के दो वर्षों के लिए प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे। सरकारी polytechnic कॉलेजों में सीधे दूसरे वर्ष में नामांकन के लिए भी 5 जुलाई से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है। इसमें नामांकन के लिए अभ्यर्थियों को विज्ञान संकाय से इंटर पास होने के साथ साथ तकनीकी योग्यता की निर्धारित है। इसमें सफल छात्र भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। BCECE के विशेष कार्य पदाधिकारी के अनुसार हर कॉलेज में पाँच दस फीसदी सीटें इसके तहत निर्धारित की गई है। आपको बता दें कि प्रदेश में एक सौ उनचास राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान हैं, जिसमें से उनचास सरकारी polytechnic कॉलेज हैं। इन कॉलेजों में पच्चीस हजार सीटों का नामांकन होना है। नामांकन की प्रक्रिया पाँच जुलाई से शुरू हो गई है। इसके रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख पाँच अगस्त निर्धारित की गई है। सात अगस्त तक चालान के माध्यम से भुगतान कर सकते हैं। नौ अगस्त तक ऑनलाइन माध्यम से भुगतान की आखिरी तारीख निर्धारित की गई है। वहीं दस से बारह अगस्त तक ऑनलाइन फॉर्म में सुधार कर सकते हैं। तो ITI और polytechnic करने की इच्छा रखने वाले छात्रों के लिए एक अच्छी खबर है कि कोरोना काल में जब कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में कमी हुई है तो बिहार सरकार ने इन छात्रों के लिए अब नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।